पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को यूनिटरी, आर्थोगोनल इन सारी मैट्रिसेस के बारे में चर्चा किया था, आपने देखा था आप सभी ने। और अब इस लेक्चर में मैं थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन है उस पर हिंट दे देता हूँ। जैसे आपको ये क्वेश्चन नंबर वन दिख रही है, any square matrix then so that A symmetric K A symmetric. तो एकदम सिंपल है, के ए सिमेट्रिक दिखाना होगा तो आपको कैसे, आप कैसे दिखा सकती हैं कि ए का ट्रांसपोज लीजिए, तो आपको पता है कि के पर उसका इफेक्ट पड़ेगा नहीं तो ए का ट्रांसपोज होगा, क्योंकि ए सिमेट्रिक है तो ए डैश बराबर ए हुआ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, के पर ट्रांसपोज का इफेक्ट पड़ेगा नहीं तो ए डैश ए हो जाएगा, तो यानी के का ट्रांसपोज क्या आ गया, के का ट्रांसपोज आ गया के, मतलब के भी सिमेट्रिक हो गया, ठीक है। उसके बाद बोलता है नेक्स्ट कि एक ए जिसकी सिमेट्रिक तो के ए जिसकी सिमेट्रिक, तो आप एक का कर, काम करिए, ए अगर इसकी सिमेट्रिक है तो सिंपल सी बात है, ये देखिए पहला वाला था, दूसरा वाला क्या होगा कि ए का ट्रांसपोज बराबर के ए का ट्रांसपोज होगा, और ए का ट्रांसपोज कितना आ रहा है, स्क्यू सिमेट्रिक मतलब माइनस ए, तो माइनस के हो जाएगा। तो देखिए इसका ट्रांसपोज माइनस में आया तो स्क्यू सिमेट्रिक हो गया, समझ रही होंगे आप लोग। तो इस तरीके से पहला दूसरा हो गया। तीसरा वाला, दूसरा जो क्वेश्चन है कहता है ये सिमेट्रिक Matrix होगा, है ना, ये बोल रहा है कि ए आई जे बराबर आई जे है, तो ए इसको बोल रहा है symmetric matrix. Second, if A बराबर ए आई जे बराबर आई जे, मतलब समझिए नंबर का गुणा हो गया, तो टेकिंग ट्रांसपोज, टेकिंग ट्रांसपोज किसका ट्रांसपोज लीजिएगा, ऑफ ए बराबर ए आई जे, तो अगर ट्रांसपोज लेंगे तो बताइए क्या होगा, तो ए जे आई हो जाएगा, है ना, जे आई हो जाएगा, तो इसका ट्रांसपोज हो जाएगा। जे आई मतलब क्या हो जाएगा, सॉरी मैं गलत लिख रहा हूँ, इसका तो आई जे का ट्रांसपोज जे आई हो जाएगा, जे आई मतलब आपका जे इंटू आई हो जाएगा, और जे इंटू आई, ये बताइए आई और जे का गुणा बराबर जे इंटू आई हो जाएगा ना, क्योंकि नंबर है ना ये दो, टू इंटू थ्री बराबर थ्री इंटू टू हो जाएगा, तो इसको आप आई जे लिख सकते हैं फिर से, है ना, और आई जे को क्या लिखेंगे, ए आई जे, क्यों, क्योंकि आई जे बराबर ए आई जे है, और ये ए आई जे आपकी Matrix ये हो गई, क्योंकि ए बराबर आपने क्या माना था, ए आई जे, तो यानी ए का ट्रांसपोज क्या मिल गया, वही Matrix मिल गई, तो हो गई आपकी सिमेट्रिक ना। तो इस तरीके से ये कर लेंगे। रहा इसका सवाल, तो जानते हैं इस वाले में जो से ए आई जे बराबर I square minus J square दिया है, तो जो आपका यहाँ पे था जो आई जे लिखा है उसमें I square minus J square कर देंगे। जब इसका ट्रांसपोज लेंगे तो जे आई हो जाएगा, तो ये J square minus I square हो जाएगा। तो J square minus I square में से जब माइनस कॉमन लेंगे तो I square minus J square हो जाएगा, और I square minus J square हो जाएगा तो I square minus J square को क्या बोला आपने, ए Matrix ए आपका हो गया, तो यानी माइनस ए आ जाएगा। नहीं समझ में आया, एकदम सिंपल है। जैसे मैं अभी कहूँ कि आपका जो है तीसरा ए बराबर ए आई जे है, ठीक है? तो ये ए बराबर ए आई जे है तो ये I square minus J square हो गया। तो इसको आप minus J square minus I square कर दीजिए, ठीक है? अब इसका ट्रांसपोज लीजिए तो ए का ट्रांसपोज क्या हो जाएगा? तो क्या मिलेगा? ए जे आई हो जाएगा, ठीक है? तो ए जे आई को क्या लिख देंगे हम? J square minus I square लिख देंगे, ठीक है? और ये जो लिखा गया है तो ये इसको इधर कर देंगे तो ये माइनस ए हो गया ना तो ए का ट्रांसपोज क्या हो गया आपका? माइनस ए हो गया तो हो गया स्क्यू सिमेट्रिक। तो इस तरीके से एक सारे क्वेश्चंस हैं, है ना? अब देखिए अब देखिए इसमें से नेक्स्ट क्वेश्चन एकदम इजी है। A square symmetric, either A is symmetric और ए is skew symmetric. तो मैं अगर कहूँ कि चौथा वाले में if A is symmetric matrix, ठीक है, सिमेट्रिक Matrix, ठीक है, तो then क्या मिलेगा? ए का ट्रांसपोज ए मिलेगा। And if skew symmetric, skew, then क्या मिलेगा बताइए? ए का ट्रांसपोज माइनस ए मिलेगा। अगर ए सिमेट्रिक है तो ट्रांसपोज वही मिलेगा, स्क्यू है तो ये मिलेगा। अब आगे की बात, अब आगे की बात क्या है ये देखिएगा। आगे की बात ये है कि अगर मैं ए स्क्वायर का ट्रांसपोज लूँ तो ए ए का ट्रांसपोज होगा और ए का ट्रांसपोज और ए का ट्रांसपोज होगा, ये ए ए हो जाएगा, यानी ए स्क्वायर हो जाएगा इफ ए इज सिमेट्रिक, ठीक है। अगर ए सिमेट्रिक है, ठीक है, तो आपका ये हो जाएगा, मतलब ए स्क्वायर का ट्रांसपोज वही मिलेगा, मतलब सिमेट्रिक हो गया, देखिए उसका ट्रांसपोज वही मिला। और if A is skew symmetric, skew, तो ए का स्क्वायर का ट्रांसपोज क्या मिलेगा? ए का ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज ये मिलेगा minus A into minus A, तो क्या मिलेगा? ये प्लस ए हो जाएगा, तब भी उसका स्क्वायर क्या आया? ए स्क्वायर आया। मतलब चाहे सिमेट्रिक हो चाहे स्क्यू सिमेट्रिक हो, ए स्क्वायर हमेशा क्या होगा? सिमेट्रिक होगा। तो ये सिंपल सी बातें हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है, आपका ए दिया हुआ है, उसको उसके ट्रांसपोज के साथ गुणा करना है, तो आप तो कर ही लेंगी। हम्म, और यहाँ देखिए so that positive all positive integral power of symmetric matrix are symmetric. तो मैं आपको बताया था पीछे, ए का पावर एन लेकर के ट्रांसपोज लेकर के ए ए ए ए डॉट करके ट्रांसपोज लेकर के मैंने आपको बताया ही था। इसके बाद देखिएगा ये भी मैंने बता दिया है आपको, पीछे आपके नोट्स में होगा। ए सिमेट्रिक Matrix है तो बी डैश ए बी भी सिमेट्रिक होगा, और स्क्यू है तो स्क्यू होगा। तो शायद मैंने बताया था कि नहीं बताया था, लेकिन मैं थोड़ा सा हिंट देता हूँ। नौवां, इफ ए इज सिमेट्रिक, ठीक है, तो आपका ए डैश बराबर क्या होगा? तो देन ए डैश बराबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नाउ अब एक काम करना है हम लोग को, बी डैश ए बी को सिमेट्रिक दिखाना, तो ट्रांसपोज लीजिए। रूल क्या कहता है कि पहले ए बी के ऊपर ट्रांसपोज लगेगा, फिर बी का ट्रांसपोज का ट्रांसपोज लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा बी का ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज और बी हो जाएगा। और ए का ट्रांसपोज क्या है आपका? ए ही है, है ना, क्योंकि ए का ट्रांसपोज ए है। तो देखिए बी डैश ए बी का transpose B dash A B आया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि B dash A B is क्या हुआ? इज सिमेट्रिक.
ठीक है, हो गया, तो सिंपल सा है इस तरीके से। अब देखिए इसमें ये क्वेश्चन है, ये वाले क्वेश्चन दसवां, ए और बी आर सिमेट्रिक, तो ये तो ये सब आप कर लेंगी, है ना। इसको आप सम ऑफ सिमेट्रिक प्लस इसको सिमेट्रिक करना है, तो ये क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, छः आठ पाँच चार दो तीन नौ सात एक। तो ये आपकी Matrix ए हो गई। इसको कैसे लिखना है, half A plus A dash कर दीजिए और फिर half A minus A dash कर दीजिएगा। मतलब एक बार इसको यहाँ लिखिएगा, इसका ट्रांसपोज लेकर के जोड़ दीजिए, फिर इसको लिखिएगा, उसका ट्रांसपोज लेकर घटा दीजिए, हो गया। ये सिमेट्रिक है, इसकी सिमेट्रिक, सिंपल। ये कह रहा है कि इसको हर्मिशन दिखाइए, तो इसका कॉन्जुगेट ट्रांसपोज लीजिए, ठीक है। तो ये सब तो सारे क्वेश्चन कर लेंगे आप, ये सारे क्वेश्चन आप कर लेंगे, ठीक है। इधर से सारे क्वेश्चन आप कर लेंगे, इसमें ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो आपको ना आए। ये कह रहा है कि शो that ये यूनिटरी है, तो यूनिटरी के लिए क्या करेंगे, ए और ए का ट्रांजुगेट मतलब कॉन्जुगेट ट्रांसपोज लेकर गुणा कर दीजिएगा, आई आ जाना चाहिए, आई आ जाएगा तो यूनिटरी हो जाएगा। और आर्थोगोनल में क्या करते हैं, ए और ए का ट्रांसपोज लेकर गुणा करते हैं, आई आ जाना चाहिए, अगर आई आ गया तो क्या बन जाएगा, वो आपका बन जाएगा कौन सा, आर्थोगोनल, ठीक है। तो ये देखिए, अच्छा आइडेम्पोटेंट का मतलब क्या होता है, मैंने आ, शायद आपको नहीं बताया है तो मैं लिख दूं पहले। आइडेम्पोटेंट Matrix क्या होती है, आइडेम्पोटेंट Matrix शायद बताया था कि नहीं बताया था, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ। कोई स्क्वायर Matrix जो होती है ना, square matrix, square matrix A is idempotent, ठीक है ना। कब बोलेंगे, इफ ए स्क्वायर बराबर, यानी किसी Matrix का स्क्वायर खुद वही Matrix है तो उसको आइडेम्पोटेंट बोलेंगे। जैसे ए बराबर मैं लिख दूं one zero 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 one, ये हो गया, या फिर वन जीरो जीरो जीरो, इसका भी स्क्वायर करेंगे वही आएगा, या फिर zero one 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 zero zero zero, इसका भी स्क्वायर करेंगे वही आएगा, या फिर zero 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 one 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 zero zero zero, इसका भी स्क्वायर करेंगे वही आएगा। तो इसे हम आइडेम्पोटेंट Matrix कहेंगे, यानी किसी Matrix का स्क्वायर करिए और वही आए तो आइडेम्पोटेंट कहेंगे। तो ये जो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, इसमें जरा स्क्वायर करिएगा, सबका स्क्वायर करिएगा, देखिएगा वही आएगा। स्क्वायर मतलब उसी को उसी में गुणा करिएगा, ठीक है ना, वो हो जाएगा, ठीक, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब आगे की बात, ये वाला क्वेश्चन कर रहा है कि A is real skew symmetric matrix, ठीक है, such that A square plus I बराबर आपका जीरो है, then show that A is orthogonal. तो ए को आर्थोगोनल दिखाना है तो इसका मतलब समझ रहे हैं, ए का आर्थोगोनल दिखाने का मतलब ए इंटू ए डैश बराबर क्या हो जाएगा आपका, आई हो जाना चाहिए, ठीक है ना। तो अब सुनिए, क्वेश्चन नंबर आपका है कौन सा है, तेईस। तो ए स्क्वायर प्लस आई बराबर कितना है आपका, ज़ीरो है। तो ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, माइनस आई हो जाएगा। ट्रांसपोज लिया जाए इसका, टेकिंग ट्रांसपोज we get क्या मिलेगा, ए है ना, स्क्वायर का ट्रांसपोज तो क्या मिल जाएगा, वो तो आई का ट्रांसपोज माइनस आई होगा। अब A is real skew symmetric matrix such that A square plus I बराबर जीरो, तो ए इज आर्थोगोनल। तो हम लोगों को ए को आर्थोगोनल दिखाना है। ए ए का डैश बराबर कितना हो जाएगा, माइनस आई। हम्म, तो एक काम इसमें ये किया जाए कि।